हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में सामाजिक विज्ञान के काफ़ी महत्वपूर्ण 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे। ये जो 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा, क्योंकि इस 80 ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से बहुत सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में आने वाले हैं। तो इस वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि काला लोहा किसे कहा जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि काला लोहा किसे कहा जाता है, तो मैग्नेटाइट को कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि समोच्च रेखा द्वारा क्या किया जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि समोच्च रेखा द्वारा क्या किया जाता है, तो उच्चवाच प्रदर्शन किया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन ग्राम कचहरी का अंग नहीं है। इसमें से आपको बताना है कि कौन ग्राम कचहरी का अंग नहीं है। तो जो मुखिया होता है ये ग्राम कचहरी का अंग नहीं होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि हंगरी की राजधानी कहाँ है। यहाँ पे आपको बताना है कि हंगरी की राजधानी कहाँ है, तो हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कार्य राजनीतिक दल नहीं करता है। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा कार्य राजनीतिक दल नहीं करता है, तो अफसरों की बहाली नहीं करता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छह नंबर। छह नंबर प्रश्न है कि इनमें से कौन सड़कों का वर्ग नहीं है। इसमें से आपको बताना है कि कौन सड़कों का वर्ग नहीं है, तो स्वर्णिम चतुर्भुज नहीं है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि वर्तमान में भारत में राष्ट्रीय दलों की संख्या कितनी है। यहाँ पे आपको बताना है कि वर्तमान में भारत में राष्ट्रीय दलों की संख्या कितनी है, तो आठ है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि आभूषण निर्माण किस प्रकार के उद्योग का उदाहरण है। यहाँ पे आपको बताना है कि आभूषण निर्माण किस प्रकार के उद्योग का उदाहरण है, तो ये भारी उद्योग का उदाहरण है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि विगत वर्षों के अंतर्गत बिहार में किस क्षेत्र का सर्वाधिक विकास हुआ है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि विगत वर्षों के अंतर्गत बिहार में किस क्षेत्र का सर्वाधिक विकास हुआ है, तो सेवा क्षेत्र का हुआ है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत क्या है, तो सौर ऊर्जा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि भारत की आर्थिक व्यवस्था कैसी है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत की आर्थिक व्यवस्था कैसी है, तो भारत की आर्थिक व्यवस्था मिश्रित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किस खनिज का विश्व व्यापार काफी कम होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से किस खनिज का विश्व व्यापार काफी कम होता है, तो बॉक्साइट का होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि विश्व में कौन सी शासन व्यवस्था सबसे अच्छा माना जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व में कौन सी शासन व्यवस्था सबसे अच्छा माना जाता है, तो लोकतंत्र को माना जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि भारत का पता किसने लगाया। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का पता किसने लगाया, तो वास्को डी गामा ने लगाया, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि ब्रेस्ट लिटोवास की संधि किन देशों के बीच हुई थी। यहाँ पे आपको बताना है कि ब्रेस्ट लिटोवास की संधि किन देशों के बीच हुई थी, तो रूस और जर्मनी के बीच में हुई थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि आर्थिक दृष्टिकोण से सर्वाधिक महत्वपूर्ण वन कौन है। यहाँ पे आपको बताना है कि आर्थिक दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण वन कौन सा है, तो पतझड़ वन है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि भारत में भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में भूमंडलीकरण की शुरुआत किस दशक में हुई, तो 1990 के दशक में हुई, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर।
अठारह नंबर प्रश्न है कि प्लाईवुड का निर्माण किस देश से शुरू हुआ? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि प्लाईवुड का निर्माण किस देश से शुरू हुआ, तो जर्मनी से शुरू हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि तल चिन्ह की सहायता से किसी स्थान की मापी गई ऊंचाई को क्या कहा जाता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि तल चिन्ह की सहायता से किसी स्थान की मापी गई ऊंचाई को क्या कहा जाता है, तो स्थानीय ऊंचाई कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि संसाधन नियोजन के कितने स्तर होते हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि संसाधन नियोजन के कितने स्तर होते हैं, तो तीन स्तर होते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि नर्मदा घाटी परियोजना किन राज्यों से संबंधित है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि नर्मदा घाटी परियोजना किन राज्यों से संबंधित है, तो ये गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश से संबंधित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि जैव और अजैव संसाधन वर्गीकरण का आधार क्या है? यहाँ पे आपको बताना है कि जैव और अजैव संसाधन वर्गीकरण का आधार क्या है, तो उत्पत्ति है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि व्यावसायिक बैंकों का सर्वप्रथम राष्ट्रीयकरण कब किया गया? यहाँ पे आपको बताना है कि व्यावसायिक बैंकों का सर्वप्रथम राष्ट्रीयकरण कब किया गया, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि स्वतंत्र भारत की पहली नदी घाटी परियोजना कौन है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि स्वतंत्र भारत की पहली नदी घाटी परियोजना कौन है, तो दामोदर नदी घाटी परियोजना है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि बृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण ही पृथ्वी को क्या कहते हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि बृहद क्षेत्र में जल की उपस्थिति के कारण ही पृथ्वी को क्या कहते हैं, तो नीला ग्रह कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर।
छब्बीस नंबर प्रश्न है कि राजनीतिक दलों को मान्यता और उसका चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि राजनीतिक दलों को मान्यता और उसका चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है, तो निर्वाचन आयोग के द्वारा प्रदान किया जाता है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि पंचायत समिति का प्रधान कौन होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि पंचायत समिति का प्रधान कौन होता है, तो प्रमुख होता है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि लोकतंत्र का मूल उद्देश्य क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि लोकतंत्र का मूल उद्देश्य क्या है, तो सामूहिक सहमति है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि दलित और महादलित का पहचान कहाँ बना है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि दलित और महादलित का पहचान कहाँ बना है, तो बिहार में बना है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि चिपको आंदोलन कहाँ हुआ था। यहाँ पे आपको बताना है कि चिपको आंदोलन कहाँ हुआ था, तो चिपको आंदोलन उत्तराखंड में हुआ था। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि सूचना प्राप्त करने का माध्यम निम्न में से कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि सूचना प्राप्त करने का माध्यम निम्न में से कौन है, तो कंपनी है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि उपभोक्ता शोषण का प्रमुख कारण है। यहाँ पे आपको बताना है कि उपभोक्ता शोषण का प्रमुख कारण है, तो सूचना का अभाव है, वस्तुओं की सीमित आपूर्ति है, उपभोक्ताओं की अज्ञानता है, यानी इनमें से सभी है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत के परिवहन सेवाओं में सबसे महत्वपूर्ण कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत के परिवहन सेवाओं में सबसे महत्वपूर्ण कौन है, तो रेलवे है। इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत में राज्य नियंत्रण उद्योग के उदाहरण कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है।
यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में राज्य नियंत्रण उद्योग का उदाहरण कौन है? तो डाक तार विभाग है, रेलवे भी है, सुरक्षा उद्योग भी है, यानी इनमें से सभी है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत में 1977 में किस पार्टी को जीत मिली थी? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में 1977 में किस पार्टी को जीत मिली थी? तो जनता पार्टी को जीत मिली थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि गठबंधन सरकार बनाने की संभावना किस प्रकार की दलीय व्यवस्था में होती है? यहाँ पे आपको बताना है कि गठबंधन सरकार बनाने की संभावना किस प्रकार की दलीय व्यवस्था में होती है? तो बहुदलीय व्यवस्था में होती है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत में मानव सुरक्षा अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में मानव सुरक्षा अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ? तो उन्नीस सौ तिरानवे में पारित हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 मार्च को मनाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि उत्पादन की समस्त क्रिया निर्भर किस पे करता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि उत्पादन की समस्त क्रिया निर्भर किस पे करता है? तो उपभोक्ता पे करता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि उपभोक्ता जागरूक आंदोलन का प्रारंभ किस देश से हुआ? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि उपभोक्ता जागरूकता आंदोलन का प्रारंभ किस देश में हुआ? तो इंग्लैंड में हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि टेक्सोल का उपयोग किसमें किया जाता है? यहाँ पे आपको बताना है कि टेक्सोल का उपयोग किसमें किया जाता है? तो कैंसर के इलाज में किया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर। बयालीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ है? इसमें से आपको बताना है कि कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ है। तो जो जलोढ़ मिट्टी होती है ये सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी होती है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तिरालीस नंबर। तिरालीस नंबर प्रश्न है कि एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह कहाँ स्थित है? यहाँ पे आपको बताना है कि एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह कहाँ स्थित है? तो ये तारापुर में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौवालीस नंबर। चौवालीस नंबर प्रश्न है कि विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई? यहाँ पे आपको बताना है कि विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई, तो चीन में हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि गोंडवाना समूह में किसका निर्माण हुआ था? यहाँ पे आपको बताना है कि गोंडवाना समूह में किसका निर्माण हुआ था, तो कोयले का निर्माण हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियालीस नंबर। छियालीस नंबर प्रश्न है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? यहाँ पे आपको बताना है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ, तो उन्नीस सौ बावन में हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि खाद कारखाना कहाँ स्थित है? यहाँ पे आपको बताना है कि खाद कारखाना कहाँ स्थित है, तो खाद कारखाना बरौनी में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर। अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि भूकंप की तीव्रता किससे मापा जाता है? यहाँ पे आपको बताना है कि भूकंप की तीव्रता किससे मापा जाता है, तो रिक्टर स्केल से मापा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनचास नंबर। उनचास नंबर प्रश्न है कि भारतीय संविधान द्वारा मान्य राष्ट्रीय भाषाओं की संख्या कितनी है? यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय संविधान द्वारा मान्य राष्ट्रीय भाषाओं की संख्या कितनी है, तो बाईस है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पचास नंबर। पचास नंबर प्रश्न है कि सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? यहाँ पे आपको बताना है कि सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई, तो राजस्थान से हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्यावन नंबर। इक्यावन नंबर प्रश्न है कि ताड़ी विरोधी आंदोलन किस राज्य से शुरू किया गया? यहाँ पे आपको बताना है कि ताड़ी विरोधी आंदोलन किस राज्य से शुरू किया गया, तो ये आंध्र प्रदेश से शुरू किया गया, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बावन नंबर। बावन नंबर प्रश्न है कि भारत में दल बदल कानून किस वर्ष लागू किया गया? यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में दल बदल कानून किस वर्ष लागू किया गया, तो उन्नीस में लागू किया गया, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तिरपन नंबर। तिरपन नंबर प्रश्न है कि बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय कम है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार के किस जिले का प्रति व्यक्ति आय कम है, तो शिवहर जिला का कम है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौवन नंबर। चौवन नंबर प्रश्न है कि मेटरनिक कौन था। यहाँ पे आपको बताना है कि मेटरनिक कौन था, तो मेटरनिक ऑस्ट्रिया का चांसलर था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पचपन नंबर। पचपन नंबर प्रश्न है कि लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ। यहाँ पे आपको बताना है कि लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ, तो 1916 में हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छप्पन नंबर। छप्पन नंबर प्रश्न है कि सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन है। यहाँ पे आपको बताना है कि सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन है, तो हेम्फ्री डेवी हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न संतावन नंबर। संतावन नंबर प्रश्न है कि रूसो कहाँ के दार्शनिक था। यहाँ पे आपको बताना है कि रूसो कहाँ का दार्शनिक था, तो जो रूसो था ये फ्रांस का दार्शनिक था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अंठावन नंबर। अंठावन नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन अनवीकरणीय स्रोत है। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन अनवीकरणीय स्रोत है, तो जो पेट्रोलियम होता है ये अनवीकरणीय स्रोत होता है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनसठ नंबर। उनसठ नंबर प्रश्न है कि दूध के उत्पादन में लाई गई क्रांति कौन सी है। यहाँ पे आपको बताना है कि दूध के उत्पादन में लाई गई क्रांति कौन सी है, तो श्वेत क्रांति है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न साठ नंबर। साठ नंबर प्रश्न है कि नागार्जुन परियोजना किस नदी पर स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि नागार्जुन परियोजना किस नदी पर स्थित है, तो जो नागार्जुन परियोजना है ये कृष्णा नदी पर स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकसठ नंबर। इकसठ नंबर प्रश्न है कि सुनामी किस स्थान पर आता है। यहाँ पे आपको बताना है कि सुनामी किस स्थान पर आता है, तो जो सुनामी होता है ये समुद्र में आता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बासठ नंबर। बासठ नंबर प्रश्न है कि गद्दर पार्टी का स्थापना किसने किया। यहाँ पे आपको बताना है कि गद्दर पार्टी का स्थापना किसने किया, तो लाला हरदयाल ने किया, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिरसठ नंबर। तिरसठ नंबर प्रश्न है कि तिनकठिया प्रणाली किस पर लागू होता था। यहाँ पे आपको बताना है कि तिनकठिया प्रणाली किस पर लागू होता था, तो ये किसानों पर लागू होता था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौसठ नंबर। चौसठ नंबर प्रश्न है कि चिपको आंदोलन निम्न में से किससे संबंधित है। यहाँ पे आपको बताना है कि चिपको आंदोलन निम्न में से किससे संबंधित है, तो ये पेड़ बचाने से संबंधित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंसठ नंबर। पैंसठ नंबर प्रश्न है कि लोकतंत्र में फैसले लिए जाते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि लोकतंत्र में फैसले लिए जाते हैं, तो लोकतंत्र में फैसले देर से लिए जाते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छियासठ नंबर। छियासठ नंबर प्रश्न है कि भारत में किस प्रकार की लोकतंत्र की व्यवस्था है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में किस प्रकार की लोकतंत्र की व्यवस्था है, तो अप्रत्यक्ष लोकतंत्र की व्यवस्था है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सड़सठ नंबर प्रश्न है कि बिहार में जीवन यापन का मुख्य साधन क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में जीवन यापन का मुख्य साधन क्या है, तो कृषि है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़सठ नंबर। अड़सठ नंबर प्रश्न है कि भारत में वोट देने का न्यूनतम उम्र क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में वोट देने का न्यूनतम उम्र क्या है, तो 18 वर्ष है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनहत्तर नंबर। उनहत्तर नंबर प्रश्न है कि मरुस्थलीय मृदा का विस्तार भारत के किस राज्य में है। यहाँ पे आपको बताना है कि मरुस्थलीय मृदा का विस्तार भारत के किस राज्य में है, तो राजस्थान में है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्तर नंबर। सत्तर नंबर प्रश्न है कि कौन भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य है, तो कर्नाटक है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इकहत्तर नंबर। इकहत्तर नंबर प्रश्न है कि सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि सीमेंट उद्योग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है, तो चूना पत्थर है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बहत्तर नंबर। बहत्तर नंबर प्रश्न है कि मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य के आर्थिक जीवन में सबसे महत्वपूर्ण है, तो मुद्रा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तिहत्तर नंबर। तिहत्तर नंबर प्रश्न है कि गुटेनबर्ग का जन्म किस देश में हुआ था। यहाँ पे आपको बताना है कि गुटेनबर्ग का जन्म किस देश में हुआ था। तो गुटेनबर्ग का जन्म जर्मनी में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौहत्तर नंबर। चौहत्तर नंबर प्रश्न है कि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति किस उद्योग से शुरू हुआ। यहाँ पे आपको बताना है कि इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति किस उद्योग से शुरू हुआ, तो वस्त्र उद्योग से शुरू हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पचहत्तर नंबर। पचहत्तर नंबर प्रश्न है कि अंकोर वाट के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था। यहाँ पे आपको बताना है कि अंकोर वाट के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो सूर्यवर्मन द्वितीय ने करवाया था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छिहत्तर नंबर। छिहत्तर नंबर प्रश्न है कि दास कैपिटल कब प्रकाशित हुआ। यहाँ पे आपको बताना है कि दास कैपिटल कब प्रकाशित हुआ, तो अठारह सौ सड़सठ में प्रकाशित हुआ, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सतहत्तर नंबर। सतहत्तर नंबर प्रश्न है कि चेका क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि चेका क्या है, तो चेका पुलिस दस्ता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठहत्तर नंबर। अठहत्तर नंबर प्रश्न है कि साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था। यहाँ पे आपको बताना है कि साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था, तो रूस में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनासी नंबर। उनासी नंबर प्रश्न है कि बिहार में पंचायती राज व्यवस्था का कार्यकाल कितना होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में पंचायती राज्य व्यवस्था का कार्यकाल कितना होता है, तो पाँच वर्षों का होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अंतिम प्रश्न अस्सी नंबर। अस्सी नंबर प्रश्न है कि सूखे का जिम्मेवार कारक कौन सा है। यहाँ पे आपको बताना है कि सूखे का जिम्मेवार कारक कौन सा है। ए ऑप्शन है वर्षा की कमी, बी ऑप्शन है भूकंप, सी ऑप्शन है बाढ़, डी ऑप्शन है ज्वालामुखी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सूखे का जिम्मेवार कारक कौन सा है, तो वर्षा की कमी है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। सामाजिक विज्ञान के काफी महत्वपूर्ण अस्सी ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बता चुके हैं और इस अस्सी ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से बहुत सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में हूबहू आने वाला है। तो इसमें से अगर जो भी प्रश्न आपका छूट गया हो तो उसे आप लोग नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा।
और हमारे वेबसाइट पे संस्कृत का टेस्ट चल रहा है, तो अभी तक आप नहीं दिए हैं तो जाके टेस्ट दे लीजिए। और ये रहा आपके लिए होमवर्क प्रश्न, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि भारतीय लोकतंत्र के कितने अंग हैं। ए ऑप्शन है एक, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है चार, डी ऑप्शन है पाँच। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारतीय लोकतंत्र के कितने अंग हैं। तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगे वो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.